हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का studyiq पर। दोस्तों studyiq के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरधालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आज। दोस्तों, आप इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझसे पूछ सकते हैं। जिस विषय पे हम बात करने वाले हैं उस वो दरअसल एक बोन ऑफ कंटेंशन, एक फसाद की जड़ जो है वो बहुत लंबे से समय से बना हुआ है दो राज्यों के बीच में, वो है mullaperiyar Dam. तो mullaperiyar dam dispute revived after recent rains. तो हाल ही में कुछ बारिश जो है वो Kerala और Tamil Nadu राज्य में हुई है, जिस वजह से दोनों राज्यों की सीमा बॉर्डर पे बना हुआ mullaperiyar Dam जो है वो फिर से जो है वो चर्चा में आ गया है। Mullaperiyar बांध जो है वो दोबारा से खड़ा, उसका डिस्प्यूट जो है, उसकी प्रॉब्लम जो है वो दोबारा से रिवाइव हो गई है। तो विस्तार से समझेंगे यहाँ पे mullaperiyar Dam की डिस्प्यूट क्या है, क्या पूरा का पूरा ये प्रॉब्लम है और क्यों बारिश के कारण इसके ऊपर जो है वो इंपैक्ट हो रहा है। यूपीएससी सीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्स studyiq पे अवेलेबल है। ये कोर्स आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं आपकी exam प्रिपरेशन में। तो डेफिनेटली इन कोर्सेज में Enrol करें और अपनी प्रिपरेशन को हमारे साथ studyiq के साथ बेहतर बनाएं। Recently, Supreme Court directed the maximum water level in Mullaperiyar Dam should be 139.5 feet until November 10. तो हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिए हैं कि mullaperiyar Dam जो है उसमें अधिकतम जल स्तर जो है वो 139.5 फीट जो है वो होना चाहिए, इससे ज्यादा जो है वो नहीं होना चाहिए। बहुत बारिश जो है वो इन इलाकों में अभी हो रही है, तो इस वजह से 10 नवंबर तक सुप्रीम कोर्ट ने ये निर्देश दिए हैं कि जल स्तर जो है वो इससे ज्यादा बढ़ाया जो है वो नहीं जाना चाहिए। ये जो डैम है, the dam is at the centre of decades old dispute. ये एक दशक पुराने विवाद का केंद्र है जिसमें Kerala और Tamil Nadu जो है ये दो राज्यों के बीच में ये डिस्प्यूट है। Kerala where the dam is situated, the dam presents threat to lakh of people living downstream, and Tamil Nadu which controls the dam, the water is it provides the lifeline of people in 5 districts. तो दरअसल बोन ऑफ कंटेंशन, फसाद की जड़ है ये दो राज्यों के बीच में, क्योंकि सबसे पहले इस बात को जानना जरूरी है, ध्यान से सुनिएगा कि ये डैम जो है वो मौजूद है Kerala के अंदर, लेकिन इसको कंट्रोल और ऑपरेट करता है Tamil Nadu. तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस तरीके का सवाल जो है वो कंफ्यूज करने के लिए ला-, आ सकता है। तो मैक्सिमम लोग जिनको ये मालूम होगा कि ये डैम जो है वो Kerala के अंदर मौजूद है, तो उनको ये लगेगा कि जब Kerala में डैम मौजूद है तो इसको ऑपरेट और मेंटेन भी Kerala ही करता होगा, लेकिन इसका ऑपरेशन और मेंटेनेंस जो है वो Tamil Nadu के द्वारा किया जाता है। तो बोन ऑफ कंटेंशन क्यों है? Kerala कहता है कि इस डैम में अगर बहुत ज्यादा पानी भर दिया गया तो हो सकता है कि ये बांध जो है वो उसको कोई खतरा हो, या फिर एकदम से अगर पानी का स्तर बढ़ता है और पानी छोड़ा जाता है तो डाउन स्ट्रीम रहने वाले जो लोग हैं, लाखों लोग जो Kerala के अंदर इस बाँध के डाउनस्ट्रीम में रह रहे हैं, उनको खतरा हो सकता है अगर एकदम से एकाएक एक पानी यहाँ से छोड़ा जाता है। इस वजह से Kerala चाहता है कि इसके अंदर ज्यादा पानी जो है वो ना भरा जाए, लेकिन Tamil Nadu कहता है कि Tamil Nadu के पाँच जिले ऐसे हैं जिन जिनको पानी की आपूर्ति के लिए पूर्ण रूप से वो इस mullaperiyar Dam पर निर्भर करते हैं। तो अगर पानी यहाँ पर कम स्टोर किया जाएगा तो हो सकता है ड्राई सीजन में उन डिस्ट्रिक्ट्स को पानी की समस्या जो है वो फेस करनी पड़े। इस वजह से एक फसाद, एक डिस्प्यूट, एक विवाद जो है वो दोनों राज्यों के बीच में बहुत लंबे समय से बना हुआ है। दोबारा से वो विवाद जो है वो चर्चा में आ गया है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से काफी ज्यादा बरसात जो है वो इस, काफी ज्यादा बारिश जो है वो इस इलाके में हो रही है, जिस वजह से दोनों ही राज्यों के बीच में इस पानी, डैम के पानी को लेकर के डिस्प्यूट जो है वो दोबारा से शुरू हुआ है। और सुप्रीम कोर्ट ने उसमें निर्देश दिए हैं कि 139.5 फीट जो है वो जल स्तर होना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं। अब बात करें अगर इस डैम की, तो dam is located in the upper reaches of Periyar which flows into Kerala after originating in Tamil Nadu. तो एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर है पेरियार रिवर, जो कि Tamil Nadu से ओरिजिनेट होता है और जाकर के अरेबियन सी में गिर जाता है, अरब सागर में गिर जाता है। तो यहाँ से Tamil Nadu से शुरू होकर के mullaperiyar रिवर जो है वो अरेबियन सी में जाता है और यहाँ पर मौजूद है ये mullaperiyar Dam, जो कि आप टेरिटरी अगर आप ध्यान से देखें तो ये डॉटेड लाइन जो है ये Kerala और Tamil Nadu का बॉर्डर है। तो टेरिटरी में देखा जाए तो पेरियार ले, लेक, mullaperiyar Dam जो है वो Kerala में स्थित है, लेकिन इसको ऑपरेशन जो है वो Tamil Nadu, इसको ऑपरेट जो है वो Tamil Nadu करता है। तो mullaperiyar dam dispute क्या है, मैंने ओवरव्यू में आपको बताया, एक बार दोबारा से समझ लेते हैं। Kerala कहता है the water level should not go above 139 feet as same what the court had directed on August 24, 2018। तो लंबे समय से ये विवाद जो है वो चल रहा है और कोर्ट में भी ये विवाद जो है ये पहुँच चुका है। 2018 में कोर्ट ने ऑर्डर करा था कि जल स्तर जो है वो मैक्सिमम 139 फीट होना चाहिए, इससे ज्यादा जो है वो नहीं जाना चाहिए। The two, in 2018 the state was hit by floods and the lives of 50 lakh people came in danger when the water from the dam was released. Kerala कहता है कि 2018 में कोर्ट ने यह फैसला क्यों दिया था, क्योंकि 2018 में आपको याद होगा Kerala के अंदर काफी ज्यादा भीषण बाढ़ जो है वो आई थी और उस बाढ़ के आने के पीछे एक कारण यह भी था कि mullaperiyar Dam में काफी ज्यादा पानी जो है वो स्टोर किया गया था और जब एकदम से जल स्तर बढ़ा तो यहाँ से पानी रिलीज किया गया। ये पानी जब Kerala की दूसरी वाटर बॉडीज में रिलीज हुआ तो बारिश के कारण, बरसात के कारण वो ऑलरेडी जो है अपनी मैक्सिमम लिमिट पे चल रहे थे और जैसे ही mullaperiyar Dam से पानी छोड़ा गया तो पूरा का पूरा इलाका जो है वो जलमग्न हो गया, वहाँ पर बाढ़ जो है वो आ गई थी, जिस वजह से करीब 50 लाख लोग जो इस इलाके में रहते हैं उनकी जान जो है वो जोखिम में आ गई थी, उनकी जान का खतरा जो है वो आ गया था। तो इस वजह से 2018 में कोर्ट ने कहा था कि नहीं, ये जल स्तर जो है 139 फीट से ऊपर नहीं जाना चाहिए। Kerala आज भी उस डिमांड पे है कि 2018 में जो कोर्ट ने कहा था उतना ही जल स्तर जो है वो होना चाहिए। तो होता क्या है, यहाँ पर mullaperiyar Dam है, mullaperiyar Dam से पास में एक इदुकी रिजर्वायर है, तो जैसे ही mullaperiyar Dam का जलस्तर बढ़ेगा यहां से पानी जो है वो रिलीज किया जाएगा इदुकी रिजर्वायर में। लेकिन 2018 में क्या हुआ था, ऑलरेडी बारिश के कारण इदुकी रिजर्वायर जो है वो ऑलमोस्ट फुल था। जब mullaperiyar Dam से पानी यहाँ पे छोड़ा गया तो ये सारा का सारा पानी जो है वो Kerala के डिस्ट्रिक्ट्स के शहरों में घुस गया और बाढ़ जो है वो आ गई थी और 50 लाख लोगों की जिंदगी जो है वो खतरे में आ गई। इस वजह से Kerala जो है वो चाहता है कि जल स्तर जो है वो कम होना चाहिए। The excess water from Mullaperiyar had then flowed downstream to Idukki Reservoir, which was also at maximum storage level. तो यही चीज मैंने आपको अभी बताई है। The unexpected flow forced Kerala to increase the discharge, leading to the flooding of several parts of central Kerala. तो मध्य Kerala में कई हिस्सों में बाढ़ आ गई थी जब इस तरीके से पानी जो है वो छोड़ा गया था। तो ये वजह है कि Kerala जो है वो कहता है पानी कम होना चाहिए, मगर तमिलनाडु जो है वो हमेशा से ऑब्जेक्ट करता है, वो चाहता है कि water level जो है वो 142 फीट होना चाहिए। Tamil Nadu objected the decision citing the Supreme Court judgment of 2006 and 2014 which fixed the maximum water level at 142. तो तमिलनाडु कहता है कि ठीक है 2018 में आप कह रहे हैं कि कोर्ट ने कहा था, अ, 139 फीट जो है वो, अ, मैक्सिमम लिमिट होनी चाहिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने 2006 और 2014 में ये बात कही थी कि मैक्सिमम water level जो है वो 142 होना चाहिए। तो तमिलनाडु जो है वो 142 फीट लेवल जो है वो पानी का चाहता है। अब Kerala का तो समझ आता है कि उनको कम पानी की, अ, रखने की क्या उनका रीजन है। तमिलनाडु क्यों चाहता है कि पानी ज्यादा होना चाहिए? दरअसल तमिलनाडु के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनके, जिनके लिए पूर्ण रूप से पानी का सोर्स जो है वो mullaperiyar Dam है। For Tamil Nadu the Mullaperiyar Dam and the diverted Periyar waters act as a lifeline for Theni, Madurai, Sivaganga, Dindigul, Ramnath district. तो ये पांच जिले ऐसे हैं जहां पर पानी की आपूर्ति के लिए तमिलनाडु जो है वो सिर्फ और सिर्फ mullaperiyar Dam पर निर्भर करता है। तो अगर यहां पर जल स्तर कम होगा तो तमिलनाडु सरकार को ये, अ, एक फियर रहता है कि सर, गर्मी के मौसम में, ड्राई सीजन में जब ज्यादा बारिश भी नहीं होती है और, अ, पानी की कमी हो जाती है, अगर mullaperiyar Dam का जल स्तर कम होगा तो हो सकता है कि इन जिलों को पानी की आपूर्ति में जो है वो कमी आए। या नॉर्मल केस में भी अगर वाटर स्टोरेज डैम की कम है तो कभी इन दिंडीगुल है, थेनी है, मदुराई है, शिवागंगा है और रामनाथपुरम है, इन जिलों में पानी की कमी आ सकती है। इस वजह से तमिलनाडु हमेशा से चाहता है कि जल स्तर जो है वो ज्यादा होना चाहिए और दोनों ही राज्य जो है वो अपने अपने इश्यूज को लेकर के, अपने अपने फैक्ट्स को लेकर के कोर्ट में अप्रोच कर चुके हैं। काफी लंबे समय से ये पूरा का पूरा डिस्प्यूट जो है वो चल रहा है और अभी भी ये कोर्ट के अंदर जो है इस पर, अ, कार्रवाई जो है वो चल रही है। तो ये पूरा का पूरा डिस्प्यूट है मुल्ला पेरियार रिवर के ऊपर। दोबारा से एक बार चर्चा में आ गया क्योंकि हाल ही में बारिश जैसे हालात देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने 139.5 फीट पे इसको जो है वो लिमिट कर दिया था। थोड़ी सी बात हम यहाँ पे करेंगे Mullaperiyar Dam की। 123 साल पुराना डैम है which is located on the confluence of Muliyar and Periyar rivers in Kerala's Idukki district. तो Kerala के उदुकी जिले में मुलार और पेरियार नदी के कॉन्फ्लुएंस, उनके संगम पर ये Mullaperiyar Dam जो है वो मौजूद है। It is operated and maintained by Tamil Nadu for meeting the drinking water and irrigation requirements of five southern districts. तो वो पांच जिले जो मैंने अभी आपको मैप की मदद से बताए, वहां पर पेयजल और सिंचाई आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए इसको तमिलनाडु द्वारा ऑपरेट और मेंटेन जो है वो किया जाता है। अब यहां पर उस बात का आंसर जो है मिलेगा कि डैम Kerala में है तो तमिलनाडु क्यों ऑपरेट करता है। According to 999 years lease agreement made by British made during the British rule, the operational rights were handed over to Tamil Nadu. तो ब्रिटिश शासनकाल के दौरान 999 वर्षों के लिए ये डैम के ऑपरेशनल राइट्स जो हैं, इसके परिचालन अधिकार जो हैं वो तमिलनाडु को दे दिए गए थे, जिस वजह से आज भी ये डैम जो है उसको तमिलनाडु स्टेट जो है वो ऑपरेट करती है। ये डैम बना है पेरियार नदी के ऊपर। पेरियार नदी की अगर हम बात करें तो याद रखिएगा Kerala की सबसे लंबी नदी है, ये एमसीक्यू क्वेश्चन हो सकता है। Kerala की सबसे लंबी नदी है पेरियार रिवर, 244 किलोमीटर इसकी लेंथ है। Periyar river is the longest river in the state of Kerala. It is also known as life line of Kerala as it is one of the few perennial rivers in the state. ये जीवन रेखा भी कही जाती है Kerala की, क्योंकि राज्य के कुछ बारहमासी नदियों में से एक है जो पूरा साल चलती हैं। बहुत सारी नदियां सीजनल होती हैं जो कि कुछ पर्टिकुलर बरसात के सीजन में चलती हैं, लेकिन कुछ नदियां जो है वो पेरिनियल होती हैं जो कि पूरा साल बारह महीने जो है वो उनमें पानी रहता है। और बहुत कम नदियां ऐसी हैं Kerala के अंदर जिनमें बारह महीने पानी रहता है, पूरा साल पानी रहता है, और पेरियार नदी जो है वो उनमें से एक है। तो तमिलनाडु से आकर के ये Kerala से गुजरती है और फिर अरेबियन सी में जाकर के गिर जाती है। तो ये है पेरियार नदी। आई होप हमको विस्तार से ये पूरा का पूरा आर्टिकल जो है वो समझ में आया होगा, क्या डिस्प्यूट है, क्या वजह है, क्या इसके ऊपर जो है वो कार्रवाई हो रही है। विस्तार से हम लोग ये आर्टिकल जो है वो हमने यहाँ पे समझा है। दोस्तों यूपीएससी सीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो प्री कम मेंस बेहतरीन स्मार्ट कोर्स आपके लिए अवेलेबल है। कंप्लीट प्रिपरेशन आपको यहाँ पर कराई जाएगी। तो studyiq डॉट कॉम या हमारे ऐप पर जाकर के इस कोर्स में जो है वो डेफिनेटली आप एनरोल करें। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।